Hello guys, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम जानेंगे indira gandhi national open university में एक रिक्रूटमेंट आई है और वो एग्ज़ाम कंडक्ट होना है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा। और वो कौन सी पोस्ट है? वो पोस्ट है आपकी junior assistant cum typist की और इसमें अराउंड 200 पोस्ट हैं। और ये जो वैकेंसी आई है इसमें क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, क्या ये ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा और कितना फीस स्ट्रक्चर होगा हर एक कैटेगरी के लिए, ये सब जानेंगे हम आज की वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और जानते हैं junior assistant cum typist की जो वैकेंसी है उसमें क्या-क्या एजुकेशनल क्राइटेरिया और ऑल अदर क्राइटेरियाज है to enrol for this post. अब ये नोटिफिकेशन कुछ इस प्रकार से जारी हुआ है जिसमें आप लेफ्ट हैंड साइड पे देखेंगे नेशनल टेस्टिंग एजेंसी और indira gandhi national open university का लोगो है। और अब हम नीचे आए तो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के कुछ विजन है। हमारे काम का सबसे इम्पॉर्टेंट है ये, जिसमें हमें डेट्स बताई गई हैं। मैं आपको पेज बाय पेज करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये आपका जो पेज वाला कॉलम है इसमें देखिए सारी डेट्स बताई गई हैं कि कब आप अप्लाई कर सकते हैं। ये ऑनलाइन सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन है कल का। जी हाँ, कल से आप अप्लाई कर सकते थे। और आप अप्लाई कब तक कर सकते हैं? आप 20/4/2023 तक कर सकते हैं। और अगर आपकी कोई डाउट्स हैं आप इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं। अब हम जानते हैं कि कितनी फ़ीस है। फ़ीस है आपकी हज़ार रुपये अनरिजर्व्ड की, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर की और ईडब्ल्यूएस की हज़ार है, एससी एसटी और फीमेल की आपकी 600 है और वहीं पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स की नील है। और उसके बाद करेक्शन भी हो सकती है आपकी 21/4/2023 से 22/4/2023 तक। कब तक वो होगी आपकी 11:30 बजे रात के 22/4/2023 तक। और उसके बाद admit card, date of examination, ये सब अभी तक मेंशन नहीं है ऑफिशियल नोटिफिकेशन में। और टाइमिंग ऑफ एग्जामिनेशन भी आपको जब एडमिट कार्ड रिलीज होगा तब पता चल जाएगी। और वेबसाइट है ये, अगर आप इस वाले लिंक पे, जिसका आपको पीडीएफ, जो पीडीएफ फॉर्मेट है आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, आप जाके क्लिक कर सकते हैं इस लिंक पे और आपको वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं और उसके बाद देखिए बताया गया है कि रजिस्ट्रेशन जो है ऑनलाइन मोड से होगा, कोई ऑफलाइन मोड से नहीं होगा। और टाइम वही 22/3/2023 से लेके चौबीस बीस चार दो हज़ार तेईस तक है। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं और समझते हैं स्केड्यूल ऑफ एग्जामिनेशन। देखिए अब आप सबसे पहले स्केड्यूल ऑफ एग्जामिनेशन में आप समझ लीजिए कि कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं हर एक कैटेगरी में। अब अगर हम बात करें junior assistant cum typist की, ये एक लेवल 2 की पोस्ट है और इसमें एज लिमिट है 18 से 27 साल। जी हाँ, 18 से 27 साल के लोग अप्लाई कर सकते हैं। और यूआर की इसमें 83 वैकेंसी है, एससी की 29 है, एसटी की 12 है, ओबीसी की 55 है, ईडब्ल्यूएस की 21 और टोटल नंबर ऑफ पोस्ट कितने हैं, ये हैं टोटल 200। और वहीं पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स की बात करें 9 है, एक्स सर्विसमैन की 20 है और मेरिट स्पोर्ट्स पर्सन की आपकी 10 है। और इसके साथ एडिशनल में आपको टाइपिंग स्पीड चाहिए, जो कि आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में टेन प्लस टू और टाइपिंग स्पीड आपकी इंग्लिश में चालीस होनी चाहिए and thirty five words per minute in Hindi on computer होनी चाहिए। मतलब कंप्यूटर पे आपकी इंग्लिश में पैंतीस और हिंदी में आपकी सॉरी इंग्लिश में चालीस और हिंदी में पैंतीस होनी चाहिए। एज रिलैक्सेशन आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, आप अपनी कैटेगरी वाइज समझ सकते हैं कि कितना एज रिलैक्सेशन मिलेगा। और इंपॉर्टेंट डेट क्या है आपकी, इकतीस तीन दो हज़ार तेईस है। जी हाँ, इकतीस तीन दो हज़ार तेईस है आपकी कोई भी डेट डिसाइड करने का या फिर एज रिलैक्सेशन के लिए। और नेक्स्ट हम बात करें कास्ट सर्टिफिकेट के लिए, तो ये देखिए कास्ट सर्टिफिकेट के लिए भी बताया है कि इकतीस तीन दो हज़ार तेईस है। आप अपना ओबीसी का, नॉन क्रीमी लेयर का, ईडब्ल्यूएस का आप इसी डेट के अकॉर्डिंग बनवा लीजिएगा। और उसके बाद नेक्स्ट आपका after selection on any advertise post. अब लोग पूछते हैं कि प्लेस ऑफ पोस्टिंग कहाँ मिलेगी। आपको प्लेस ऑफ पोस्टिंग मिलेगी IGNOU हेडक्वार्टर्स और एनी अदर रीजनल सेंटर या फिर regional evaluation centre all across the country. मतलब आपको ऑल ओवर इंडिया आपको मिल सकती है पोस्टिंग, कोई डेली स्पेसिफिक पोस्ट नहीं है ये। नेक्स्ट हम बात करें, अब इसमें देखिए नेक्स्ट पेज पे आपको पेज नंबर इलेवन पे आपको लिखा है पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी के क्राइटेरिया हैं कुछ, वो आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पे वीडियो को पॉज करके। नेक्स्ट हम बात करें स्कीम स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की क्या क्या आएगा, तो सबसे पहले तो जो ये जो एग्ज़ाम होगा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, मतलब क्या है ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा, ऑफलाइन जो ओ एम आर शीट पे होगा वो नहीं होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका कंप्यूटर पे होगा, ऑनलाइन होगा। और जो लैंग्वेज है बाइलिंगुअल होगी, मतलब क्वेश्चंस आपके इंग्लिश में भी आएंगे और हिंदी में भी आएंगे। और on the basis of CBT the merit list will be prepared keeping the number of candidates to be qualified as ten times the number of vacancies. मतलब क्या है, आपकी जो मेरिट है वो बनेगी आपके कॉमन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के अकॉर्डिंग, और जो लोग स्किल टेस्ट के लिए बुलाए जाएंगे वो होंगे टेन टाइम्स आपकी वैकेंसीज के। और क्या-क्या पूछा जाएगा आपको, जनरल अवेयरनेस के तीस क्वेश्चंस हैं, मार्क्स जिसके तीस हैं, रीजनिंग एंड जनरल इंटेलिजेंस के तीस क्वेश्चन हैं, मार्क्स हैं तीस, मैथमेटिकल एबिलिटीज़ के तीस क्वेश्चन हैं, मार्क्स हैं तीस, हिंदी या फिर इंग्लिश, I repeat Hindi या फिर इंग्लिश दोनों नहीं है, दोनों में से एक लैंग्वेज है जो कि आपको तीस क्वेश्चन होंगे और तीस ही मार्क्स होंगे। और वहीं कंप्यूटर नॉलेज भी आएगी, वो होंगे तीस क्वेश्चन और तीस मार्क्स। और टोटल कितने क्वेश्चंस होंगे, वन फिफ्टी क्वेश्चंस होंगे और मार्क्स होंगे वन फिफ्टी। It means क्या है, आपके फाइव सेक्शंस होंगे और एमसीक्यू टाइप आएगा, ऑब्जेक्टिव टाइप। ऑब्जेक्टिव टाइप मतलब चार ऑप्शंस होते हैं ए बी सी डी, उनके चार ऑप्शंस आएंगे, पांच सब्जेक्ट्स हैं, टोटल 150 क्वेश्चंस और 150 ही मार्क्स। नेक्स्ट आपका टीयर टू होगा। टीयर टू जो है वो क्वालिफाइंग नेचर का है। देखिए इसमें क्लियर कट लिखा है, the candidate qualified in CBT of tier one will have to undergo skill typing test which will be of English और Hindi language and will be qualifying in nature. और गाइज एक और चीज़ जो अभी मेरा मैं जब देख रहा हूँ तो इनमें एक नोटिफिकेशन में एक एरर आ रही है। देखिए यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश लिखा है और वहाँ आपका लिखा है हिंदी एंड इंग्लिश। तो ये चीज़ें थोड़ा सा एक डाइसी सिचुएशन क्रिएट करते हैं। देखिए इसमें देखेंगे तो इंग्लिश लिखा है और हिंदी भी लिखा है, तो एंड का तो मतलब हो जाता है कि इंग्लिश और हिंदी का होगा। और अगर हम और की बात करें तो देखिए जो आगे हम नोटिफिकेशन में देखते हैं उसमें लिखा है इंग्लिश और हिंदी, तो वो लिखा है कि इंग्लिश और हिंदी हो जाएगा अगर टीयर टू में। इसका मतलब क्या है, इंग्लिश या हिंदी या इंग्लिश और हिंदी। बट मेरे अकॉर्डिंग जो है टीयर टू जो होगा वो आपका एक ही टाइपिंग करनी होगी, या तो आपको हिंदी की करनी होगी या तो इंग्लिश की। बट ये मैं अभी श्योर नहीं हूँ, मैं अपना एक स्पेकुलेशन लगा रहा हूँ, क्योंकि ऐसा तो पॉसिबल नहीं है एक बंदे को दोनों टाइपिंग आनी चाहिए, वो भी IGNOU के एग्ज़ाम के लिए जो कि रिक्रूटमेंट का है। तो हिंदी या फिर इंग्लिश करना होगा, और इंग्लिश की वही चालीस है और हिंदी की आपकी पैंतीस वर्ड पर मिनट है। नेक्स्ट आपका टीयर टू जो है क्वालिफाइंग नेचर का है, और अगर आप क्वालिफाई कर ले जाएंगे तो आप सेलेक्ट हो जाएंगे इस पोस्ट के लिए। ये है आपका सिलेबस, आप सिलेबस देख सकते हैं स्क्रीन पे, वीडियो को पॉज करके। और हिंदी का भी सिलेबस बताया हुआ है, रीजनिंग एंड इंटेलिजेंस का बताया हुआ है, जनरल अवेयरनेस का बताया हुआ है और कंप्यूटर नॉलेज मॉड्यूल सबका बताया हुआ है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, ये है जो मेरिटोरियस स्पोर्ट्स पर्सन्स होंगे उनके लिए है कि नेम ऑफ द स्पोर्ट और list of sports which qualify for appointment of meritorious sports person, और कंपटीशन बताया हुआ कि कौन सी अथॉरिटीज़ आपको कॉम्पिटेंट इनफ है जो बता सकती हैं। अब नेक्स्ट कई लोग पूछ रहे, पूछेंगे कि सर क्या हमारे यहाँ हमारे सिटी में एग्जाम होगा या नहीं, तो उसके रिगार्ड में ये आपको लिस्ट अपना स्क्रीन पे आप पॉज करके देख सकते हैं कहाँ कहाँ आपका एग्जाम सेंटर होगा, जो कि त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश, गुजरात, अगरतला, आगरा, अहमदाबाद, इलाहाबाद, बेंगलुरु, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, मोहाली, चेन्नई, देहरादून, दिल्ली, एर्नाकुलम, फरीदाबाद, गैंगटॉक, गाजियाबाद, गुंटूर, गुरु, गुरुग्राम, गुवाहाटी, हल्द्वानी, इम्फाल, जयपुर, जालंधर, कानपुर, कोलकाता, लखनऊ, मुंबई, नवी मुंबई, नागपुर, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, पटना, रायपुर, रांची, शिमला, तिरुवनंतपुरम, वाराणसी, विशाखापट्टनम, कोयम्बतूर, जोधपुर, मेरठ, इंदौर, गोरखपुर, कोटा, जबलपुर, पुणे, उदयपुर, भागलपुर, जम्मू, और सिलगुड़ी, धारवाड़ और डिब्रूगढ़ और राजकोट और पोर्ट ब्लेयर। ये सब चीज़ें हैं, आप अपने अकॉर्डिंग प्रेफरेंस भर सकते हैं। और मेरे ख्याल से तीन प्रेफरेंस होंगी आपकी सिटीज़ के अकॉर्डिंग। जी हाँ, इसमें लिखा हुआ है order of preference, first preference to those candidate, sorry ये तो आपका वो वाला है स्पोर्ट्स पर्सन वाला, ये आपको दो या तीन सिटीज़ भरनी होंगी टोटल। आप अपने एग्जाम सेंटर अपने सिटी के अकॉर्डिंग, मतलब जो आपके घर के पास जो सिटी है उसके अकॉर्डिंग भर सकते हैं। तो गाइज ये तो बात हो गई आपकी एग्जाम सिटीज़ की। और यह है पेमेंट ऑफ एग्जाम फीस, मतलब कितने रुपए लगेंगे, एडिशनल चार्जेस क्या होगा अपार्ट फ्रॉम जो हज़ार रुपए का आपका वो है स्टार्टिंग का बेस प्राइस जो है आपका फॉर्म का, और बाकी जो कैंडिडेट्स हैं कैटेगरीज के उनके प्राइसेस अलग हैं। और अगर आपको कोई क्वेरी करनी है तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। और ये नेक्स्ट है आपका सर्टिफिकेट ऑफ डिसेबिलिटी का भी सर्टिफिकेट इन्होंने एनेक्स कर रखा है। और अगर आपको स्क्राइब चाहिए तो आप उसके लिए भी कर सकते हैं, प्रिस्क्राइब परफॉर्मा है। और उसके बाद ये एनओसी है, एनओसी भी जो लोग एम्प्लॉय हैं कहीं पे वो कहीं कर सकते हैं, वो इसी फॉर्मेट में देंगे। और नेक्स्ट आपका ये सब रेप्लिका ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन है। तो गाइज ये मैंने आपसे डिस्कस कर दिया कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो एग्जाम कंडक्ट करवा रही है IGNOU का, जो नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए है वो आपका junior assistant cum junior assistant cum typist का है। उसके लिए क्या-क्या क्राइटेरिया है और क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, क्या आपकी एज होगी, क्या मिनिमम एज रिक्वायरमेंट है। और अगर मैं वापस से थोड़ा सा आपको हाईलाइट करूं या रिवाइज करूं तो आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, आपका जो सिलेबस है वो आपका जो जेएनयू का नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए आपने भरा है ना एग्जैक्टली सेम है, उससे थोड़ा भी डिफर नहीं है। टाइपिंग थर्टी फाइव जो थी उसमें जूनियर असिस्टेंट की, इसमें आपकी फोर्टी कर दी है इंग्लिश की। और वहीं अगर हम बाकी चीज़ों की बात करें तो मोर और लेस सेम है। तो गाइज जो लोग उसके लिए junior assistant non teaching post के लिए तैयारी कर रहे थे वो इसको भी भर सकते हैं और अपनी तैयारी और अच्छे से कर सकते हैं। आप अगर और भी कुछ चीज़ें आपको डाउट हो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं कि आपको टाइपिंग के लिए कैसे पढ़ना है और कौन-कौन सी बुक्स आपको रेफर करनी है इन एग्जाम जो कि एनटीए कंडक्ट करवाता है उनके लिए, और टाइपिंग के लिए कैसे आपको अपनी स्पीड बना बढ़ानी है उसके लिए भी मैंने वीडियोस डाल रखी हैं। सो गाइज अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसे ही ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन के लिए। ये था आज का video, thank you for watching.